नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे online platform learn with perfect में। <clears throat> upsssc द्वारा घोषित की गई mukhya sevika परीक्षा के लिए आवेदन हो चुके हैं और परीक्षा का जो शेड्यूल है वो आ चुका है। इसलिए बहुत बढ़िया मौका है, जिन लोगों ने फॉर्म डाला है उन लोगों के लिए बहुत बेहतरीन अवसर है कि वो एक सही तरीके से, रणनीतिक तरीके से अपनी तैयारी शुरू करें और बढ़िया तरीके से मेहनत करते हुए वो अपनी सफलता को सुनिश्चित कर लें। सिलेबस में जो चीज़ें दी गई हैं उसके बारे में अभी आपको जो है मोहित सर डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको एक बड़े लेवल पे यानी कि ओवर व्यू के रूप में बता दें कि साइंस का बायोलॉजी का सेक्शन है उसमें, और कुछ समाजशास्त्र का सेक्शन है, और इसके अलावा कुछ बाल विकास का सेक्शन आता है। ये तीनों सेक्शन आपको बारी बारी पढ़ाई जाएंगे और इसके साथ साथ मुख्य सेवक का परीक्षा में आने वाले क्वेश्चंस का सिलेबस वाइज, टॉपिक वाइज हम लोग प्रैक्टिस भी कराएंगे और हर टॉपिक को क्लास में ऑनलाइन पढ़ा के और उसी के आने वाले क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे, जिससे मैक्सिमम क्वेश्चन आपके सामने से गुजर जाएंगे। और तो इससे ये रहेगा कि आप परीक्षा में जब बैठेंगे तो बहुत असहज नहीं महसूस करेंगे, आपको आसान रहेगा कि आप आसानी से सवाल कर ले जाएं। तो ध्यान रखिए, जैसे mukhya sevika परीक्षा की बात हम करते हैं तो ये जो mukhya sevika परीक्षा है ये फॉर्म डाले जा चुके हैं और इसके लिए महिला अभ्यर्थी ही एलिजिबल हैं। तो क्या क्या इसमें आएगा, क्या क्या चीजें हैं, एक चीज बता दें कि हम लोग ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन जो क्लास चलाएंगे उसकी फीस बहुत न्यूनतम रखी है। ये न्यूनतम फीस है नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको पूरा सिलेबस दिया जाएगा। इसके साथ साथ आपको पीडीएफ के नोट्स दिए जाएंगे और साथ ही आपको टेस्ट सीरीज भी इसमें प्रोवाइड कराई जाएगी। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप mukhya sevika का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो शुरुआत के दो तीन दिन के लिए आपको डेमो क्लास मिलेगी। आप डेमो किस तरीके से करेंगे ये भी आपको बता दिया जाएगा। आपको डेमो करना है तो आप कुछ नहीं, आप इस नंबर जो स्क्रीन पे आपके दिख रहा है इस नंबर पे आपको क्या करना होगा, व्हाट्सअप करना होगा और व्हाट्सअप करके आपको mukhya sevika का जो फॉर्म भरा है वो एडमिट कार्ड आपको उसकी फोटो भेजनी होगी। उस फोटो भेजने के बाद आपका क्लास लिंक जोड़ दिया जाएगा और सात दिन के लिए आपका ये लिंक उसमें जुड़ा रहेगा। आराम से आप पढ़िएगा, अगर आपके समझ में आता है देन आप सातवें दिन आप एडमिशन ले लीजिए और आपको प्रॉपर तरीके से क्लास मिलना स्टार्ट हो जाएगी। ये सबसे बेहतर तरीका रहेगा। आपको भी पता चल जाएगा कि हम पैसे लगाने जा रहे हैं तो हमको सही तरीके से क्लास मिल रही है कि नहीं मिल रही है, हमें क्या तरीका है।
ये चीज ध्यान रखना है। तो बहुत कम कम फीस में बैच शुरू होगा और ये सत्रह तारीख सॉरी पंद्रह सितंबर से बैच शुरू कर रहे हैं हम लोग। पंद्रह सितंबर से बैच स्टार्ट होगा। इसके पहले हम लोग डेमो क्लास देंगे। डेमो क्लास आप कर सकते हैं और सिलेबस वाइज जो डेमो क्लास मिलेगा उसमें सिलेबस वाइज सारी चीजें पढ़ाई जाएंगी। इस डेमो क्लास में जो आपको सात दिन पढ़ाया जाएगा वो टॉपिक बताया जाएगा, उस टॉपिक की क्लास दी जाएगी और इस क्लास के लिए आपको इसमें व्हाट्सएप करके जुड़ना है। जब जुड़े रहेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमें क्या क्या पढ़ना है। ठीक, इसके लिए कुछ नहीं करना, आपने फॉर्म भरा है, उस फॉर्म भरने का आपको रिकॉर्ड भेजना होगा कि वो फॉर्म आप भरें, उसका रिकॉर्ड भेजेंगे तभी हम आपको क्लास दे पाएंगे। इस तरीके से कोई दूसरा बच्चा इसमें नहीं जुड़ेगा, जिसने फॉर्म भरा होगा, रिजनेबल बच्चा, जेन्युइन बच्चा जुड़ेगा। ठीक, उसको यहाँ से बहुत सारा फायदा होगा। मेहनत करके मोहित सर पढ़ाएंगे, साइको इसमें जो बाल विकास का सेक्शन है वो रिजवी सर पढ़ाएंगे और सोशलॉजी की, जैसा कि आप जानते हैं जो मोहित सर का सोशलॉजी में जो है नेट है, उनका हायर एजुकेशन का पीजी है और नेट है, तो वो सेक्शन भी ये पढ़ाएंगे। ठीक, टेस्ट पेपर और पीडीएफ आपको मिलता रहेगा। इसके लिए सिलेबस की जो डिटेल है वो आपको सर बता बताएंगे, डिस्कस करेंगे। तो अब मोहित सर से बात करिए और सर बताएंगे आपको।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी लोगों का learn with perfect चैनल में। और जैसा कि सर ने बताया है कि mukhya sevika की ये वैकेंसी आई थी और फॉर्म फिलअप हो चुके हैं और बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी। आप लोगों में से बहुत लोगों ने ये कहा कि सर बैच चलाया जाए और हमारे पास अच्छी फैकल्टी भी है, बेहतर कर सकते हैं और आपके लिए भी बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है कि फीस तो सर ने बताया ही, आप लोग देख ही चुके हैं, बहुत कम, नौ सौ निन्यानबे रुपये फीस। इसका मतलब कुछ नहीं होता, कम से कम तीन महीने तो लगेगा ही, चार महीने आपको पढ़ाने में, है ना। देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक रुपये डेली पड़ेगा, एक रुपये रोज भी से कम ही पड़ेगा, है ना। और उसमें क्या हो सकता है, आपका सिलेक्शन हो सकता है। अपॉर्चुनिटी बहुत ही बेहतरीन है, फॉर्म बहुत कम पड़ा है। आप जानते हैं कि करीब चौबीस सौ के आसपास में वैकेंसी है, लगभग ढाई हजार वैकेंसी। एक मोटा मोटा आंकड़ा मैं बता रहा हूं आप लोगों को, ढाई हजार के आसपास में वैकेंसी है और साठ से पैंसठ हजार ही फॉर्म पड़ा है। साठ से पैंसठ हजार ही फॉर्म पड़ा है। हो सकता है कुछ उसमें रिजेक्ट हो जाए, कोई समस्या हो, ऐसी प्रॉब्लम भी आ सकती है। और पंद्रह गुना से कम तो यूपी ट्रिपल एस सी बुलाएगा ही नहीं। पंद्रह गुना बुलाने का मतलब क्या हो जाएगा कि आप समझ सकते हैं, पंद्रह गुना तीस, <coughs> पंद्रह दुन्ना तीस हजार ये हो गया, पंद्रह सौ, पंद्रह चौको साठ, करीब छत्तीस हजार लोग तो बुलाए ही जाएंगे, है ना। छत्तीस से चालीस हजार लोगों के आसपास में बुलाया जाएगा। यानी कहने का मतलब ये है कि आप लोगों में से बहुत लोग सशंकित हैं, डाउट में हैं कि सर मेरा पेट में मार्क्स क्या है, कम है, मुझे कॉलिंग की जाएगी कि नहीं की जाएगी। श्योर रहिए हंड्रेड परसेंट अगर आपने पेट दिया है तो आपको एग्जाम देने के लिए कॉल किया ही जाएगा, आप एलिजिबल हैं, श्योर रहिएगा। और सिलेबस की जहां तक हम बात करते हैं, बाकी सारी चीजें सर ने आपको बता ही दिया है कि कैसे आपको एडमिशन लेना है, कैसे डेमो क्लास लेना है। फीस तो आप देख ही रहे हैं, इससे कम फीस है ना। और मेहनत करने के लिए आप लोग जानते ही हैं, है ना, कि हम लोग पूरी तरीके से मेहनत करेंगे। मकसद सिर्फ यही है, ये फीस मकसद नहीं है। मकसद क्या है कि आपका सिलेक्शन करवाया जाए, ये अपॉर्चुनिटी मिली है तो कहीं ना कहीं आपका कैरियर बिल्डअप हो जाए, है ना। चलिए सिलेबस के बारे में देख लेते हैं हम लोग, क्या क्या सिलेबस है, है ना, क्या क्या सिलेबस है। बाकी आपको पता है कि हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे? सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सौ नंबर का होगा, है ना। Zero point two five negative marking होगी, zero point two five negative marking होगी। ये सारी चीजें आपको पता है पहले से ही। अब ध्यान दीजिएगा सिलेबस के बारे में, जैसे mukhya sevika की भूमिका एवं जिम्मेदारियां। आपने देखा होगा आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता होती हैं उनका काम क्या होता है कि कहीं ना कहीं जाकर के नवजात शिशु का अगर जन्म हुआ है तो उसके बारे में आ, कैसे उसकी केयर की जाए, है ना। या मान लीजिए कोई गर्भवती महिला है तो वो अपनी केयर कैसे करे, है ना, उसके स्वास्थ्य में कैसे सुधार रहे हमेशा, कोई क्रिटिकल कंडीशन डेवलप ना होने पाए। ये सब चीजें किसमें आ जाएंगी? वास्तव में mukhya sevika के कार्य में आ जाएंगे। दूसरा देखिए, ये जो दूसरा टॉपिक दिया हुआ है, विवाह, परिवार, जात, लिंग की असमानता, धर्म और भाषाएं, ये मुख्य रूप से समाज शास्त्र विषय का है। आप जानते हैं कि समाज शास्त्र और होम साइंस के आधार पर ये फॉर्म भी डलवाया गया, फिलअप करवाया गया आप लोगों से। तो इसमें विवाह, परिवार, जात, लिंग की असमानता, धर्म और भाषाएं, ये समाजशास्त्र का टॉपिक है। सामाजिक समस्याएं, क्या क्या सामाजिक समस्याएं हैं भाई? अस्पृश्यता क्या है? सामाजिक समस्या है। अस्पृश्यता क्या है? सामाजिक समस्या है। दहेज क्या है? कहीं ना कहीं सामाजिक समस्या है, है ना। महिलाओं का जो उत्पीड़न हो रहा है वो भी क्या है? सामाजिक समस्या है। महिलाओं के प्रति जो हिंसा हो रही, यौन हिंसा है, ये सारी चीजें क्या है? सामाजिक प्रॉब्लम। अन्य बुराइयां भी जो हैं, अन्य सामाजिक समस्याएं जो हैं, विस्तृत ढंग से हम लोग पढ़ेंगे। विशेष रूप से बच्चों और महिलाओं से संबंधित ही पढ़ना है।
खास बात सिलेबस की याद रखिएगा कि पूरा सिलेबस घूमता है बच्चों और महिलाओं के आसपास में ही, और जो आपको कार्य मिलेगा, पहले ही दिया गया mukhya sevika का कार्य, वो mukhya sevika का कार्य भी क्या होगा, महिला, महिलाओं और बच्चों की केयर के बारे में आपको बताना है। मेरी बात आप लोग अच्छे से समझते रहिए। फिर क्या है, जनसंख्या विस्फोट, जनसंख्या वृद्धि एवं नियंत्रण, है ना, जनसंख्या <clears throat> जनसंख्या वृद्धि, है ना, समझ रहे हैं ना, जनसंख्या विस्फोट, जनसंख्या वृद्धि एवं नियंत्रण। जनसंख्या के बारे में आपको पढ़ना रहेगा, जो डाटा होगा वो अच्छे से आपको बताया जाएगा पूरी तरीके से, लिंगानुपात, सारी चीजें, जनसंख्या घनत्व, तो सब कुछ इसमें आ जाएगा, कैसे उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं और क्यों जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, इन सारी चीजों पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। और प्रयास ये करेंगे कि इनका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड किया जाए, है ना, टॉपिक वाइज पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड किया जाए और बाकी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको कराए जाएं, है ना। दूसरा देख लेते हैं, अगला टॉपिक क्या है, ऊर्जा, बेसल उपापचय, ऊर्जा एनर्जी के बारे में आपको पढ़ना है, है ना। फिर मेटाबॉलिज्म, ये जो टॉपिक दिया हुआ है ये क्या है, मेटाबॉलिज्म, ये साइंस का टॉपिक है, एनर्जी के बारे में आपको पढ़ना है। संतुलित आहार तथा भोजन कैलोरी मान, वजन प्रबंधन, समझ रहे हैं ना। अगला क्या है, संतुलित आहार, भोजन का कैलोरी मान और वजन प्रबंधन, मतलब कौन सा फूड खाएं तो किसमें कितना अधिक किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है। साथ में बैलेंस डाइट क्या होता है, कैसे हम protein, vitamin, fat, carbohydrate, mineral को एक बैलेंस रूप में ले जिससे हमारा शरीर क्या रहे, स्वस्थ रहे, खासकर किसके लिए, प्रेग्नेंट फीमेल के लिए और बच्चों के लिए। जो प्रश्न बनेंगे उन्हीं से बनेंगे, आप देखिएगा। इसके बाद है भोजन के आवश्यक घटक, देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा और विटामिन। श्योर रहिएगा 100 नंबर में कम से कम 15 से 20 नंबर का यहां से प्रश्न ये लोग बना देंगे। क्यों? क्योंकि यहां से बहुत अच्छे प्रश्न बन सकते हैं, यहां से बहुत अच्छे प्रश्न बन सकते हैं, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन और साथ में खनिज और पानी से। ये पोषण चैप्टर है, न्यूट्रिशन चैप्टर है, मैं आपको पढ़ाऊंगा और बहुत अच्छे से। अगला क्या है, अगला ध्यान दीजिएगा, इनके स्रोत, स्रोत क्या क्या रहेंगे, कार्य क्या है, आवश्यकताएं, कमी से होने वाले रोग, यानी प्रोटीन की के स्रोत क्या हैं और प्रोटीन की कमी से कौन से रोग हो सकते हैं, है ना, प्रोटीन की क्या आवश्यकता है या विटामिन की क्या आवश्यकता है, विटामिन की कमी से कौन से रोग हो सकते हैं, ये सब पूरा कंप्लीट लुक, कंप्लीट रूप से हम लोग पढ़ेंगे। अगला क्या है, गर्भधारण और गर्भावस्था की जटिलताओं के संकेत, है ना, प्रसव, गर्भधारण के दौरान पुष्टाहार की आवश्यकता, जन्म के चरण, प्रसव के प्रकार, महिला स्वास्थ्य एवं गर्भपात, है ना, ये सारी चीजें आप लोगों को पढ़ना है कंप्लीट रूप से।
क्या क्या पढ़ना है कि गर्भधारण, किस कंडीशन में गर्भधारण करना चाहिए, किस कंडीशन में नहीं करना चाहिए। साथ में है गर्भावस्था की जटिलताएं, कौन कौन से प्रेगनेंसी के समय क्रिटिकल कंडीशन डेवलप्ड हो सकती है, प्रसव कैसे कराया जाए, कैसे नॉर्मल प्रसव हो सकता है, कैसे नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, और क्या क्या कंडीशन होती है जिसके कारण जो है <coughs> ऑपरेट करवाना पड़ जाता है। मैं ऑक्सीटोसिन हार्मोन या जो बायोलॉजिकल चीजें हैं वो ऐड करके आपको बेहतर ढंग से बताऊंगा। ये भी साइंस का ही टॉपिक है, है ना। स्वास्थ्य एवं गर्भपात, महिलाओं के हेल्थ के बारे में आपको पता है, आयरन, कैल्शियम, इनके बारे में हमेशा सजेस्ट करते रहते हैं कि प्रॉपर ढंग से आयरन और कैल्शियम जो प्रेग्नेंट फीमेल हैं उनको मिलता रहे। अगली चीज देख लेते हैं, वृद्धि एवं विकास, शारीरिक विकास, मोटर विकास, भावनात्मक विकास, भाषा विकास, सामाजिक विकास, संज्ञानात्मक विकास। ये वास्तव में टॉपिक जो है वो समाज शास्त्र का, सॉरी बाल विकास का है। किसका है? बाल विकास का है। ये किसका है? बाल विकास का है, जो रिजवी सर पढ़ाएंगे। अभी आपको लवलेश सर ने बताया भी है कि ये रिजवी सर पढ़ाएंगे, है ना। नवजात की देखभाल, स्तनपान के तरीके, कुपोषण एवं पूरक पोषण, ये साइंस का है, है ना, कि कैसे कैसे लैक्टेशन कराएं और लैक्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हार्मोन कौन सा होता है, उसमें मैं आपको लैक्टोजन, ऑक्सीटोसिन, है ना, ये सब मैं बताऊंगा। साथ में कुपोषण से कैसे बचाया जा सकता है, ये चीजें बताएंगे। जीवन चक्र के दौरान पोषण, शैशवावस्था, बचपन, किशोरावस्था, भारत में शिशु मृत्यु दर एवं मातृ मृत्यु दर, ये भी वास्तव में देखा जाए तो कहीं ना कहीं <coughs> बाल विकास का हो जाता है। रिजवी सर आपको पढ़ाएंगे। इस तरह से आपको सिलेबस पूरी तरीके से कंप्लीट कराया जाएगा। खाना पकाने के दौरान पोषक तत्वों का संरक्षण, खाद्य पदार्थों के अंकुरण, बेसिकली देखा जाए तो ये होम साइंस का है, है ना। ये किसका है तो क्या बताएंगे, होम साइंस का है। लेकिन साइंस में भी ये सारी चीजें हैं, है ना। न्यूट्रिएंट्स के बारे में साइंस में बहुत सारी चीजें दी हुई हैं, उनका प्रिजर्वेशन करें कैसे करेंगे, और खाद्य पदार्थों के अंकुरण, किण्वन, खाद्य तालमेल के पोषण मूल्य को बढ़ाने के पारंपरिक तरीके, ये सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। अगला क्या है, बाल विकास के चरण और विकास को प्रभावित करने वाले कारक, बाल विकास का टॉपिक है, सर आपको पढ़ाएंगे। प्रतिरक्षा, इम्यून सिस्टम, इम्यून सिस्टम ये साइंस का टॉपिक है। इम्यून सिस्टम, प्रतिरक्षा के प्रकार और अनुसूची, ये साइंस का है। आपको पता है डब्ल्यूबीसी और विटामिन इम्यून सिस्टम को बढ़ाने में महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं। ये पूरी तरीके से आपको मैं पढ़ाऊंगा क्योंकि साइंस का है। अगला क्या है, रोग। <coughs> रोग में ये सारे रोग आपको पढ़ना है, फीवर पढ़ना है, डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, पोलियो, है ना, मेलाइटिस, खसरा, तपेदिक, chicken pox, hepatitis, malaria, dengue, typhoid, दस्त, कृमि संक्रमण, एनीमिया, कहने का मतलब है जो वायरस, बैक्टीरिया, फंगस से होने वाले रोग हैं उनको हम लोग पढ़ेंगे कंप्लीट रूप से, है ना। उनके लक्षण क्या होते हैं, कौन सा अंग प्रभावित होता है, है ना, वायरस से होता है कि बैक्टीरिया से होता है कि फंगस से होता है। अन्य रोग जैसे एनीमिया वगैरह है तो आपको पता है हीमोग्लोबिन की कमी से होता है, उसको हम लोग बेहतर ढंग से पढ़ेंगे। अगला देख लीजिएगा, स्वास्थ्य एजेंसियां। स्वास्थ्य एजेंसियां जैसे W H O, U N I C E F, है ना, ये जितनी भी स्वास्थ्य एजेंसियां हैं इनको सर पढ़ाएंगे आपको। ये जितनी भी स्वास्थ्य एजेंसियां हैं सर आपको पढ़ाएंगे, है ना, लवलेश सर पढ़ाएंगे। ये जो भी स्वास्थ्य एजेंसियां हैं उनको लवलेश सर आपको पढ़ाएंगे। कुल मिलाकर के तीन से चार टीचर आपको मिलेंगे, इसमें तीन से चार टीचर मिलेंगे जो पूरी तरीके से सिलेबस आपको कंप्लीट करवाएंगे। साइंस का जितना भी पोर्शन है और समाजशास्त्र वाला वो मेरी जिम्मेदारी पर डाला गया है। मैं आपको आ, ये विश्वास दिलाता हूं कि हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास करूंगा, उसमें कोई दिक्कत आएगी नहीं। बायोलॉजी आप लोग मुझसे पढ़ चुके हैं, आप लोगों में से बहुत लोग जानते भी होंगे। समाजशास्त्र भी एक बार पढ़ के आप देखेंगे। आ, बड़ी बातें तो कुछ नहीं करूंगा, लेकिन ये आशा है और थोड़ा अपने आप में कॉन्फिडेंस है कि आपको अच्छा लगेगा और प्रश्न सारे आप यहाँ के कर ले जाएंगे। ये टीकाकरण भी, टीकाकरण जन्म से पूर्व, जन्म के पश्चात टीकाकरण, ये भी साइंस का टॉपिक है। मैं पढ़ाऊंगा कि कैसे किस किस समय कौन कौन सा टीका लगाना चाहिए और इन टीका लगने की वजह से वैक्सीनेशन ही है, इससे कैसे इम्यून पावर डेवलप्ड होता है। ये कंप्लीट रूप से भैया आपका सिलेबस था, है ना। ये <clears throat> ये कंप्लीट रूप से क्या था, आपका सिलेबस था। इस सिलेबस को कवर करने में कम से कम तीन महीने लगेंगे, कम से कम तीन महीने लगेंगे। डेढ़ से दो घंटे की क्लास डेली चलती रहेगी, है ना, डेढ़ से दो घंटे की क्लास डेली होती रहेगी, समझ रहे हैं ना मेरी बात। डेढ़ से दो घंटे की क्लास डेली होती रहेगी, जिसमें टॉपिक वाइज आपको पहले थ्योरी समझाई जाएगी, लेक्चर दिया जाएगा, फिर क्वेश्चन भी करा दिए जाएंगे ऑब्जेक्टिव, जिससे आपके अंदर एक समझ विकसित हो जाए कि कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। और पीडीएफ में नोट्स भी आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ये सारी बातें लवलेश सर आपको बता भी चुके हैं, है ना। अब किसी को किसी प्रकार की कोई समस्या हो, कोई डाउट हो, तो फोन नंबर दिया हुआ है, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं और साथ में कमेंट भी कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कोई दिक्कत नहीं है। डेमो क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन डेमो क्लास से पहले आपको सर से संपर्क करना होगा, है ना। जो भी बताए हैं कि आ, अपना जो फॉर्म फिलअप किया है उसका क्या करना है, आपको बस एक स्क्रीनशॉट लेना है या कह सकते हैं फोटो क्लिक करना है और सर के पास मैसेज कर देना है, डेमो क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएगी। बताया गया 15 सितंबर से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, इसके पहले ही सर से आप लोग संपर्क कर लीजिए। और मेरी एक सलाह मानिए, जिन लोगों ने फॉर्म डाला है इससे बेहतर चांस आपको नहीं मिलेगा। कहने का मतलब यह है कि अगर आपने 40 से 50 क्वेश्चन भी सही कर दिया, 40 से 50 क्वेश्चन भी सही कर दिया तो श्योर रहिए आपका सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका पेट में स्कोर बहुत कम है। आपने देखा था इसके पहले एएनएम का हुआ है, उसमें 3 नंबर वाले क्या सिलेक्शन पा गए हैं, देखा है ना, कुछ ऐसी चीजें आपने सुना है, देखा है। तो ये बेहतर अपॉर्चुनिटी है, है ना। फीस वूस कुछ नहीं है, कोई मायने नहीं रखता है, है ना। मायने क्या रखता है कि आप रेगुलर अपना टाइम दीजिए, है ना। चलिए, और सब जिन चीज़ों की आपकी क्वेरी हो वो सर से संपर्क कर लीजिएगा। धन्यवाद और फिर मिलते हैं।